दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मूत्र संबंधी रोग के बारे में और जानेंगे मूत्र संबंधी रोग को कैसे ठीक किया जाए सिर्फ और सिर्फ योग के माध्यम से। दोस्तों, आप में से भी जिनको यह समस्या है इसे हल्के में न लें। दोस्तों, यह एक गंभीर रोग है, इसे हल्के में न लें और इसका समाधान करने का प्रयास करें। दोस्तों, जिन लोगों को छींकने पे या खांसने पे या फिर पेट या टांगों की मसल में हल्का सा खिंचाव आने से मूत्र स्वतः ही निकल जाता है, या फिर आप साइकिल चला रहे हैं या रनिंग कर रहे हैं या फिर कोई गेम्स खेल रहे हैं और उस दौरान आपका मूत्र स्वतः ही निकल जाता है, तो यह अपने आप में एक बहुत गंभीर समस्या है। तो आज मैं इस बीमारी से निपटने के लिए आपको कुछ योगासन बताऊंगा जिससे आप इस बीमारी को 20 से 25 दिन में जड़ से खत्म कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप में यह समस्या है तो समझ लीजिए आपका पेल्विक फ्लोर मसल कमज़ोर हो गया है या फिर आपका यूरिन ब्लाडर कमज़ोर पड़ गया है और यूरिन ब्लाडर के आसपास की मांसपेशियां ठीक से काम नहीं कर रही हैं, या फिर आपका यूरेथ्रा जो मूत्र मार्ग को यूरिन ब्लाडर से जोड़ता है वह कमज़ोर पड़ गया है, जिस कारण आप अपने मूत्र को ठीक से नहीं रोक पा रहे हैं। दोस्तों, यदि आप में से किसी को यह समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। वीडियो को अंत तक देखें, ध्यान से देखें और साथ-साथ अपने आप भी योगाभ्यास करें। दोस्तों, मैं Yogi lalit bisht, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि मेरा अगला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं अभ्यास। सबसे पहले हमने बैठना है तितली आसन या बटरफ्लाई पोज में। दोनों घुटनों को मोड़ देंगे, दोनों पैर के पंजे आपस में मिले हुए और दोनों हाथों से पैर के पंजों को ऐसे पकड़ देना है। कमर और गर्दन बिल्कुल सीधा रखना है। फिर धीरे धीरे तितली की तरह, तितली के पंखों की तरह दोनों पैरों को हिला देना है ऐसे, और खिंचाव महसूस करना है आपने ग्रोइन एरिया में।
खिंचाव महसूस करना है आपने अपनी पेल्विक फ्लोर मसल पे, हिप जॉइंट्स के ऊपर, इनर थाइस के ऊपर। फिर 15 से 20 बार ऐसे दोनों पैर हिलाने के बाद आपने दोनों हाथ अपने घुटनों के ऊपर रखने हैं और लंबा गहरा श्वास लेना है। फिर श्वास छोड़ते हुए दोनों घुटनों को नीचे प्रेस करना है। कमर बिल्कुल सीधा रहेगा। अब आपको खिंचाव महसूस करना अपने इनर थाइज के ऊपर, ग्रोइन एरिया के ऊपर, अपने जननांगों के ऊपर आपको खिंचाव महसूस करना है। जननांगों के आसपास की मसल्स के ऊपर आपको खिंचाव महसूस करना है। 10 से 15 सेकंड्स आपको इसी स्थिति में बने रहना है। फिर धीरे से दोनों पैर ऐसे मिला देने हैं और पीठ गर्दन को सीधा रखना है। दोस्तों, ये था हमारा पहला अभ्यास। अब बात करते हैं हम दूसरे अभ्यास की। एक पैर को ऐसे मोड़ देना है और पैर का टखना आपका एनस के ठीक सामने रहेगा और दूसरा पैर बिल्कुल सीधा। दूसरे पैर का हिप जॉइंट्स और एंकल जॉइंट्स एक लाइन में रहेगा। आपका पैर का पंजा ऊपर की ओर रहेगा। पीठ गर्दन को बिल्कुल सीधा रखना है। दोनों हाथ मैट के ऊपर रहेंगे। खिंचाव को महसूस करेंगे आप अपने दाहिने पैर के थाइज के ऊपर, थाइज मसल के ऊपर, हिप के ऊपर, हिप जॉइंट्स के ऊपर। दोस्तों, जिन लोगों का मूत्र स्वतः ही निकल जाता है उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस लेग स्ट्रेचिंग पे करना है ताकि आपकी लेग मसल्स ज़्यादा स्ट्रांग हो और आपके इंटरनल ऑर्गन्स में ब्लड और ऑक्सीजन का पर्याप्त मात्रा में सर्कुलेशन हो। फिर सेम इसी अभ्यास को आपको दूसरी तरफ से करना है। फिर वापस और पाल अभ्यास आपको मलासन की स्थिति में बैठना है। ऐसे दोनों पैरों में आपको 2 से 2.5 फीट का गैप करना है। पंजे बाहर की ओर रहेंगे, घुटने पीछे की ओर। दोनों हाथ ऐसे मोड़ देने हैं और अपने घुटनों को पीछे की ओर प्रेस करना है। कमर बिल्कुल सीधा रहेगा, दोनों हाथ की मुट्ठियां बंद। लंबा गहरा सांस लेंगे और सांस छोड़ेंगे। आपको खिंचाव महसूस करना अपने हिप जॉइंट्स के ऊपर, इनर थाइज के ऊपर, लोअर बैक के ऊपर और एब्डोमिनल मसल के ऊपर। श्वास लेते रहना, छोड़ते रहना बहुत ही अच्छा आसन है। यदि आपको स्वतः मूत्र निकलने की बीमारी है तो बहुत ही अच्छा आसन है दोस्तों। इस आसन का अभ्यास आपको 3 से 5 बार रोज करना है।
फिर धीरे से वापस दोनों हाथ नीचे। अब आपको वज्रासन की स्थिति में बैठना है। वज्रासन में बैठने के बाद आपको मंडूक आसन का अभ्यास करना है। दोनों हाथों की मुट्ठियां बनानी है, अंगूठा अंदर की ओर रहेगा और दोनों हाथ आपके नेवल के आसपास रहेंगे। लंबा गहरा सांस लेंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे झुकेंगे और माथा मैट के ऊपर या जमीन के ऊपर। अगर लगता है तो ठीक है, नहीं लगता तो इसी स्थिति में बने रहें। श्वास लेते रहें, छोड़ते रहें। फिर श्वास भरते हुए वापस ऊपर, श्वास छोड़ते हुए आगे झुकेंगे। श्वास लेते हुए वापस। अगला अभ्यास, दोनों पैर सीधे करके बैठ जाएंगे आप। अब पश्चिमोत्तानासन का अभ्यास करेंगे। हिप जॉइंट्स और एंकल जॉइंट्स आपके एक सीध में रहेंगे। दोनों पैर सीधे, पैर के पंजे ऊपर की ओर, कमर बिल्कुल सीधा, गर्दन बिल्कुल सीधा। फिर दोनों हाथ श्वास भरते हुए ऊपर और श्वास छोड़ते हुए आगे झुकेंगे। यदि आप पूरा नहीं झुक पाते तो आप इसी स्थिति में बने रहें। दोनों पैर के पंजों को पकड़े, कमर, हाथ और दोनों पैर बिल्कुल सीधा रहेंगे। प्रारंभिक अभ्यास कुछ दिनों इस तरह अभ्यास करें। फिर श्वास भरते हुए दोनों हाथ ऊपर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकेंगे और पकड़ेंगे अपने पैर के पंजों को। फिर धीरे धीरे कोहनियां मोड़ के आगे की ओर झुकेंगे, कंधे नीचे की ओर और माथा आपका पैरों के ऊपर। फिर धीरे से वापस 3 से 5 बार इस तरह आपने इस आसन का अभ्यास करना है। अब अगला अभ्यास आपको पवन मुक्तासन का अभ्यास करना है। एक एक पैर से पीठ के बल लेट जाना है, पीठ गर्दन को सीधा रखना है, पैर के पंजे सामने की ओर, दाहिने पैर को घुटने से मोड़ देना है। फिर दोनों हाथ घुटने के ऊपर और धीरे से पैर को अपनी तरफ खींचेंगे, फिर गर्दन ऊपर और चिन्ह आपका घुटने के ऊपर। श्वास लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। इस अभ्यास को आपको दोनों तरफ से 3 से 5 बार दोहराना है। श्वास छोड़ते हुए वापस, फिर श्वास भरते हुए दूसरी तरफ।
श्वास लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे, फिर धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस। दोस्तों, अगला अभ्यास सबसे महत्वपूर्ण अभ्यास नौकासन यानी नवासन। फिर धीरे से आपने दोनों पैर, कंधे, दोनों हाथ ऊपर उठा देने हैं और नाव की जैसी आकृति बनानी है। आपका माथा और आपके दोनों पैर के पंजे एक लाइन में रहेंगे। श्वास लेते रहेंगे, छोड़ते रहेंगे। खिंचाव महसूस करेंगे अपने नेवल पोर्शन के ऊपर, एब्डोमिनल मसल के ऊपर, और श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस अभ्यास को आपको 3 से 5 बार लगातार दोहराना है। दोस्तों, यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके।